होती है, कौन सी होती है दोस्तों? रोमन शैली होती है। रोमन शैली के बाद आपके पास होती है थर्ड होती है जो टेक्स्ट प्रकार की होती है। किस प्रकार की होती है? इटैलिक प्रकार की होती है। थर्ड कौन सी होती है? इटालिक प्रकार की होती है। इटालिक, इटालिक प्रकार की शैली होती है, यानी कि इटालिक प्रकार के अक्षरांकन होते हैं। और जो चौथे होते हैं आपके पास है वो टेक्स्ट प्रकार के होते हैं। किस प्रकार के होते हैं? टेक्स्ट प्रकार की जो आपके पास अक्षरांकन की शैली होती है वो होती है। तो गोथिक अक्षरों में क्या होता है? गोथिक अक्षरों में जो सिंगल स्ट्रोक शब्द होते हैं, सिंगल स्ट्रोक यानी कि सिंगल पेंसिल से जो बनाए जाते हैं, यहाँ पर देखिएगा सिंगल पेंसिल से जो यहाँ पर बनाए जाते हैं वो इस प्रकार होते हैं कि जैसे A A B C D E F G इस प्रकार के जो अक्षर होते हैं यानी कि सिंगल पेंसिल के माध्यम से बनाए जाते हैं वो किस प्रकार के आते हैं? गोथिक अक्षरांकनों के अंदर आते हैं। किस अक्षरांकनों के अंदर आते हैं? गोथिक। और यानी कि रोमन में क्या आते हैं? यानी कि डबल स्ट्रोक अक्षर आते हैं, यानी कि अक्षरों को डबल पेंसिल के माध्यम से इस प्रकार बनाया जाए और बीच में ऐसे कलर कर दिया जाता है, यानी कि ए इस प्रकार और इस प्रकार बी, यानी कि बी इस प्रकार के जो अक्षरांकन होते हैं वो किस प्रकार के होते हैं, वो किस किस शैली के अंदर आते हैं, वो किस शैली के अंदर आते हैं, वो आते हैं रोमन शैली के अंदर आते हैं दोस्तों। और जो इटैलिक प्रकार के अक्षरांकन हैं, जो इटैलिक प्रकार के अक्षरांकन हैं, यानी कि जो इटैलिक प्रकार के अक्षरांकन हैं उसमें किस प्रकार के अक्षर आते हैं, उसमें तिरछे अक्षर आते हैं। ऐसे किसे तिरछे, यानी कि पिचहत्तर डिग्री पर A B C D E E F S है, ठीक है। तो इस प्रकार के जो अक्षर होते हैं वो किसमें आते हैं? और टेक्स्ट प्रकार में यानी कि कंप्यूटर में टाइपराइटिंग में ऐसे घूमे हुए अक्षर जो ऐसे आएंगे वो आपके किसमें आएंगे? टेक्स्ट प्रकार की साइज में आते हैं। तो यहाँ पर ये अक्षर आपके हैं, तो इसमें से आपको पहचानना है दोस्तों कि कौन से प्रकार का अक्षर आप यहाँ पर इसमें है। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइएगा दोस्तों, कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा कि किस प्रकार के अक्षर यहाँ पर आने वाले हैं अपने पास इसके अंदर, ठीक है। तो जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा कि यहाँ पर किस प्रकार के जो अक्षर है यहाँ पर आपके पास आने वाला है, इसमें कौन सा आंसर सही जाने वाला है आपके पास। जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर दे दीजिए। जल्द बॉक्स में आंसर दे दीजिए, जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर दे दीजिएगा। तो अपने पास यहाँ पर कौन सा आएगा, यानी कि इस प्रकार A B C D E F G लिखा होगा, वो कौन सी होती है? गोथिक प्रकार के होती हैं। तो गोथिक प्रकार की तो अपना पहला ही आंसर किसको चला जाएगा, पहला ही आंसर चला जाएगा किसको, गोथिक प्रकार के अक्षरों को चला जाएगा। किस प्रकार के अक्षरों को चला जाएगा दोस्तों? गोथिक प्रकार के अक्षरों को। तो अगला क्वेश्चन जो आपके पास आने वाला है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दो आने वाला है। तो देखिएगा कि आईएसआई के अनुसार ए प्रकार के अक्षरांकन करने के लिए अक्षर की लाइन की मोटाई और ऊंचाई में संबंध होता है। तो मोटाई और संबंध में ऊंचाई का क्या संबंध होता है, यानी कि लंबाई यानी कि मोटाई यानी कि मोटाई को डी से दर्शाते हैं और ऊंचाई को एच से दर्शाते हैं। तो इन दोनों के बीच में क्या संबंध होता है, क्या अनुपात होता है, उसके बारे में बताइए आप। जल्दी से बताना है कि d बराबर एच बटा चौदह होता है, d बराबर एच बटा दस होता है, या d बराबर एच बटा सेवन होता है, या d बराबर एच बराबर बारह होता है, तो कितना होगा? तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा सभी दोस्तों। तो कितना होगा यहाँ पर आईएसआई के अनुसार ए प्रकार के अक्षरांकन। तो अक्षरांकन जो कितने होते हैं, ए प्रकार के होते हैं और बी प्रकार के होते हैं, ए प्रकार के बी प्रकार के। अब इसमें तिरछे अक्षर होते हैं, डबल स्ट्रोक होते हैं, सिंगल स्ट्रोक होते हैं, सारे प्रकार के जो अक्षर है वो इसके अंदर भी आते हैं और इसके अंदर भी आते हैं। तो जो ए प्रकार के जो अक्षरांकन है उनके लिए जो निर्धारित है यानी कि लंबा यानी कि मोटाई और ऊंचाई में जो संबंध के लिए जो अनुपात रखा गया है वह कितना रखा गया है वो आपको बताना है। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा, जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा और क्लास को शेयर कर दीजिएगा एक बार। मैं भी शेयर कर देता हूँ, क्लास को शेयर कर दीजिएगा, क्लास को शेयर कर दीजिए एक बार जल्दी से सभी दोस्तों को। मैं भी एक बार शेयर कर देता हूँ, सबको शेयर कर दीजिए जल्दी से। शेयर कर दीजिए एक बार सभी दोस्तों को और जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा, जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा, ठीक है। गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग सभी को, आर्यन कुमार, निधि वर्मा, सभी को गुड इवनिंग, ठीक है। तो यहाँ से देखिएगा इसमें सेकंड, इसमें क्या आएगा, इसमें अपना आंसर चला जाएगा। जो ए प्रकार के जो अक्षरांकन होते हैं, ए प्रकार के जो अक्षरांकन होते हैं, ए प्रकार के जो अक्षरांकन करने के लिए जो अक्षर की लाइन की मोटाई और ऊंचाई का जो संबंध रखा गया है वो कितना रखा गया है, डी बराबर, डी बराबर कितना रखा गया है, एच बटा चौदह रखा गया है। क्या रखा गया है, एच बटा चौदह रखा गया है। तो जो पहला आंसर है इनका, हाँ, ये ठीक है, चालू कर दो। हाँ, तो यहाँ से देखिएगा वो किसको चला जाएगा आंसर, ए ऑप्शन को चला जाएगा। दूसरे क्वेश्चन का आंसर किसको चला जाएगा, ए ऑप्शन को चला जाएगा। डी बराबर क्या आ जाएगा अपने पास, डी बराबर आ जाएगा एच बटा चौदह आ जाएगा, एच बटा चौदह आ जाएगा। तो अगला क्वेश्चन यहाँ से देखिएगा, अगला क्वेश्चन कौन से आने, कौन सा आने वाला है, Hitesh Chauhan good evening, good evening भाई, ठीक है। तो आईएस के अनुसार बी प्रकार के अक्षरांकन करने के लिए दो शब्दों के बीच की जो दूरी का दूरी का मानक रखा गया है वो कितना रखा गया है, यहाँ पर आपको बताना है। इनकी दो शब्द, दो शब्द जैसे यहाँ पर मान लीजिए दो शब्द कैसे होंगे, शब्द ऐसे इस प्रकार देखना है, जैसे आपको लिखना है, यहाँ पर लिखना है चंद्र लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, चंद्र लिखा हुआ है, और फिर यहाँ से प्रकाश लिखना है आपको, क्या लिखना है, प्रकाश लिखना है। तो यानी कि ये क्या हो गए, दो शब्द हो गए, एक तो हो गया यहाँ से चंद्र और एक हो गया प्रकाश। तो इनके बीच का जो मानक गैप है उसका जो अनुपात दिया हुआ है वो कितना दिया हुआ है, उसको कितना लिखना है आपको, कितना अनुपात रखा जाता है यानी कि दो शब्दों के बीच में इस प्रकार। तो दो शब्दों के बीच में यानी कि I S I S के अनुसार बी प्रकार के अक्षरांकन करने के लिए दो शब्दों के बीच की दूरी का मानक क्या रखा जाता है, तो यहाँ पर आपको देना है हनुमान मीणा, हनुमान मीणा भाई राम राम भाई राम राम सभी को, ठीक है। तो एक बार शेयर कर दीजिए और जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर तीन में कितना आएगा, यानी कि छः बटा दस एच आएगा या उन्नीस बटा दस एच आएगा, यानी कि सेवन बटा दस एच आएगा या पंद्रह बटा दस एच आएगा, तो इसका आंसर क्या आएगा, तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में आपको आंसर देना है, ठीक है। तो इसका आंसर आपको किसका चला जाएगा, यानी कि इसके बीच में आपको यानी कि छः बटा दस रखी जाती हैं, कितनी रखी जाती हैं, छः बटा छः बटा दस एच रखी जाती हैं, क्या रखी जाती हैं, छः बटा दस एच रखी जाती हैं। इसकी हाइट क्या रखी जाती है, छः बटा यानी कि दस एच रखी जा, यानी कि ऐसे रखी जाती हैं। एक मिनट यहाँ पर देखिएगा, छः बटा छः बटा दस एच रखी जाती हैं। इस प्रकार इनके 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 अनुपात का हाइट का अनुपात क्या होता है, डी बराबर दस यानी कि दस एच भी रखी जाती हैं। तो अपना जो आंसर है वो किसको चला जाएगा, ए को सही चला जाएगा दोस्तों, किसको चला जाएगा, ए को सही चला जाएगा। तो अगला जो क्वेश्चन है अपने पास आने वाला है क्वेश्चन नंबर चार, यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, क्वेश्चन नंबर जो चार है आप यहाँ पर देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर चार यहाँ से देखिए, आईएसआई के अनुसार ए प्रकार के अक्षरांकन में अक्षर ए क्यू वी एक्स वाई की चौड़ाई रखी जाती है, की चौड़ाई कितनी रखी जाती है, ये यहाँ आप आपको, आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर चार में आंसर बताना है, जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में दीजिए, जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा, जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा।
जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा, कितनी रखी जाएगी? फाइव डी रखी जाएगी। यानी कि जो ये अक्षर लिखने होती हैं इनकी इनकी जो, जो मोटाई है वो मोटाई कितनी रखी जाती है, फाइव डी रखी जाती है, सिक्स डी रखी जाती है, सेवन डी। इनकी एक सारणी होती है ए प्रकार के, बी प्रकार के, उनमें सभी प्रकार के अक्षरों की मोटाई और चौड़ाई का अनुपात दिया हुआ है, वो आपको देखकर बताना है कि कितना इसका जो यानी कि एक्स और क्यू और वी एक्स वाई के जो अक्षर होते हैं उनके लिए कितना रखा जाता है। द संजय आंसर ही नहीं आ रहे हैं सर, आ रहे हैं इनके तो अच्छा आंसर नहीं आ रहे हैं इनके, तो आंसर आपको आने चाहिए, यानी कि पढ़ोगे तो आंसर आ जाएंगे आपको। एक बार देखेगा उठा के किताब, यानी कि अक्षरांकन संबंधित आप एक बार चैप्टर देखेगा, उसमें आपको सारे आंसर मिलेंगे। तो उसको टॉपिक को पढ़ोगे तो यानी कि थोड़ा टॉपिक आपको ऐसे कठिन लग रहा है पर ज़्यादा कठिन नहीं है, तो आप पढ़ के देखोगे तो आपको अच्छा से अच्छे से आंसर आएंगे। इस प्रकार के जो अक्षरांकन होते हैं उनकी जो चौड़ाई का यानी कि चौड़ाई रखी जाती है वो कितनी रखी जाती है, एट डी रखी जाती है। कितनी रखी जाती है दोस्तों, एट डी रखी जाती है। तो आपको ध्यान रखना है यानी कि ए प्रकार के अक्षरांकनों में ए क्यू वी एक्स और वाई की चौड़ाई की रखी जाती है, तो चौड़ाई एट डी रखी जाती है दोस्तों। कितनी रखी जाएगी, एट डी। तो क्वेश्चन आपके यहाँ पर आने वाला है क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच देखिएगा, आईएसआई के अनुसार बी प्रकार के अक्षरांकन हेतु छोटे अक्षर स्मॉल लेटर यानी कि छोटे अक्षरों की ऊंचाई रखी जाती है। छोटे अक्षरों की ऊंचाई कितनी रखी जाती है, हाइट कितनी, बड़े अक्षरों की पहले निकल चुकी है तो छोटे अक्षरों की जो ऊंचाई है वो हाइट कितनी रखी जाती है आपको यहाँ से बताना है। यहाँ से जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा, जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा, कितनी रखी जाती है, कितनी रखी जाएगी। यहाँ पर देखिएगा दस बटा दस एच रखी जाएगी, सात बटा दस एच रखी जाएगी, टू बटा दस एच रखी जाएगी या वन बटा दस एच रखी जाती है। क्या रखी जाएगी, यानी कि छोटे प्रकार के अक्षरों के लिए किस प्रकार की यानी कि हाइट रखी जाएगी। यहाँ पर आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा, जल्दी से सभी दोस्त एक बार कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा, कितनी रखी जाएगी यहाँ पर है। तो अपना आंसर किसको चला जाएगा, यानी कि स्मॉल लेटर के लिए कितनी रखी जाती है, स्मॉल लेटर के लिए रखी जाती है सेवन बटा दस एच। कितनी रखी जाती है दोस्तों, सेवन बटा दस एच रखी जाती है स्मॉल लेटर के लिए। किसके लिए, स्मॉल लेटर के लिए सेवन सेवन बटा दस एच रखी जाती है। तो आपको याद रखना है कि I S के अनुसार बी अक्षरांकन में स्मॉल लेटर की ऊंचाई रखी जाती है सेवन बटा दस एच रखी जाती है। कितनी रखी जाएगी, तो अपना आंसर किसको चला जाएगा, यानी कि बी को चला जाएगा दोस्तों। किसको चला जाएगा, बी को चला जाएगा। तो यहाँ पर अपना आंसर किसको आ जाएगा, यानी कि संजय आंसर आ ही नहीं रहे हैं तो सर जी क्या आंसर दे? अच्छा आ ही नहीं रहे हैं तो अगला दो, अगले अगले का देखो, अगला क्वेश्चन आ सकता है आपको यहाँ पर देखेगा, engineering drawing में अक्षर लिखने के लिए अक्षरांकन का कौन सा प्रकार उपयोग में लिया जाता है? यानी कि अपन engineering drawing जो शीट बनाते हैं उसमें किस प्रकार के अक्षर, जो ड्राइंग शीट लिखते हैं तो उसमें किस प्रकार के अक्षर, जैसे तो यहाँ पर लिखते हैं भाई, उसमें लिख, लिखते हैं भाई कौन सा फ्रंट कौन सा है, साइड कौन सा है, ऐसे लिखते हैं। तो जो कौन सा अक्षरांकन अपन यहाँ पर काम में लेते हैं तो उसके बारे में बताइए, यानी कि engineering drawing में किस प्रकार के अक्षरांकन उपयोग में लिए जाते हैं। तो यहाँ पर बताइए कि एक घाती अक्षरांकन उपयोग में लिए जाते हैं, द्विघाती अक्षरांकन उपयोग में लिए जाते हैं, तिरछे अक्षरांकन उपयोग में लिए जाते हैं, इनमें से कोई नहीं है। तो किस प्रकार के अक्षरांकन अपन ड्राइंग शीट बनाते समय काम में लेते हैं उनको बताना है आपको। ये आंसर तो सभी को आना चाहिए, बहुत ही सीधा और साधारण सा क्वेश्चन है, बहुत ही सीधा और साधारण सा क्वेश्चन है। engineering drawing में अक्षरों को लिखने के लिए अक्षरांकन का कौन सा प्रकार उपयोग में लिया जाता है? आपको जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर देना है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर देना है कि एक घातीय अक्षरांकन उपयोग में लिए जाते हैं, द्विघातीय अक्षरांकन उपयोग में लिए जाते हैं, या तिरछे अक्षरांकन उपयोग में लिए जाते हैं, या इनमें से कोई नहीं है। किस प्रकार के अक्षरांकन यहाँ पर काम में लिए जाएंगे ड्राइंग शीट बनाते वक्त, तो आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। तो यहाँ पर देखिएगा कि यहाँ पर अपने को क्या करना है, यानी कि द्विघातीय जो अक्षरांकन होते हैं, द्विघातीय यानी कि ड्राइंग शीट बनाते समय अपन क्या करते हैं, डबल स्ट्रोक में इस प्रकार अक्षरांकनों को ड्राइंग शीट बनाते समय लिखते हैं। तो इस प्रकार यानी कि द्विघातीय अक्षरांकन उपयोग में लिए जाते हैं। आपको ध्यान रखना है engineering drawing में अक्षरों को लिखने के लिए अक्षरांकन का कौन सा प्रकार उपयोग में लिया जाता है, द्विघातीय यानी कि डबल स्ट्रोक अक्षरांकन यहाँ पर उपयोग में लिए जाते हैं। तो अगला जो क्वेश्चन आने वाला है, ए प्रकार के अक्षरांकन करते समय दो अक्षरों के मध्य की अधिकतम दूरी रखी जाती है। जो पहले का जो क्वेश्चन पूछा गया था उसमें दो शब्दों के मध्य की दूरी पूछी गई थी, किनके? दो शब्दों के मध्य, दो शब्दों के मध्य की दूरी पूछी गई थी। अब इसमें पूछ रहा है दो अक्षरों के मध्य की दूरी कितनी रखी जाती है, यानी कि एक अक्षर ए और बी के मध्य की दूरी। यहाँ पर ये दो अक्षर हो गए, यानी कि ए और बी हो गया, तो ये क्या हो गया, ए एक अक्षर है, बी एक एक अक्षर है, ठीक है। तो एक अक्षर, एक वर्ण कौन सा है, ए है, और दूसरा वर्ण कौन सा है, बी है। तो यानी कि इनको लिखने के लिए इनके मध्य की अधिकतम जो दूरी रखी जाती है वो कितनी रखी जाएगी ये आपको बताना है। चौदह बटा दस एच रखी जाती है, टू बटा यानी कि चौदह रखी जाती है, यानी कि दस बटा दस एच रखी जाती है, या सेवन बटा चौदह एच रखी जाती है। तो सेवन बटा जो चौदह एच थी वो तो आपने पहले बता दी किसमें रखी जाती है, दो शब्दों के मध्य। ये तो दूरी किसके मध्य रखी जाती है, दो शब्दों के मध्य रखी जाती है। किनके मध्य रखी जाती हैं दोस्तों, दो शब्दों के मध्य रखी जाती हैं। कितने शब्दों के, दो शब्दों के मध्य रखी जाती हैं। सेवन बटा चौदह एच किनके रखी जाती है, दो शब्दों के। तो इनमें से बतानी है आपको, तीन ऑप्शन में से बताना है, तो कौन सा आएगा। संजय ने बी ऑप्शन, बी ऑप्शन दिया है, संजय का आंसर आया है बी। तो बाकी भी कमेंट बॉक्स में आंसर देने की कोशिश करें कृपया, थोड़ी यानी कि कोशिश करें, ट्राई करें तो आपको आंसर समझ में आ सके, ठीक है।
हाँ, तो यहाँ पर यानी कि संजय का आंसर बिल्कुल सही आया है। यहाँ पर कितना आएगा, टू बटा चौदह एच आएगा। कितना आएगा, दो बटा चौदह रखी जाती है। कितनी रखी जाती है, दो बटा चौदह एच रखी जाती है। यानी कि ए प्रकार के अक्षरांकन करते वक्त दो अक्षरों के मध्य के अधिकतम दूरी क्या रखी जाती है, दो बटा चौदह एच रखी जाती है। ठीक है ना, दो बटा चौदह एच रखी जाती है। तो आप यहाँ से याद रखना है आपको कि दो अक्षरों के मध्य की दूरी कितनी होती है। तो जो अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ आपके पास आने वाला है। तो क्वेश्चन नंबर आठ यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आठ का आपको आंसर देना है कि ए प्रकार के अक्षर की ऊंचाई के अनुसार दो शब्दों के बीच की दूरी रखते हैं। तो दो शब्दों के बीच की दूरी कितनी रखते हैं, ए प्रकार के अक्षरांकन में बतानी है। अब की बार ए प्रकार के अक्षरांकन में बतानी है, पहले बी प्रकार के में पूछा था कितनी होगी, कितनी रखी जाएगी बताइएगा कि ए प्रकार के अक्षर की ऊंचाई के अनुसार दो शब्दों के बीच की दूरी कितनी रखी जाती है। ए प्रकार के अक्षरों के अनुसार बतानी है, एक प्रकार के अक्षरांकन के अकॉर्डिंग यानी कि कितनी रखी जाएगी, तीन बटा चौदह एच रखी जाती है, दो बटा बारह एच रखी जाती है, या छः बटा कितनी रखी जाएगी चौदह एच, या फाइव बटा चौदह एच रखी जाती है। तो आपको बताना है कि कितना रखा जाएगा। यहाँ पर रखा जाएगा अपना ऑप्शन किसको चला जाएगा, सिक्स बटा चौदह यानी कि छः बटा छः बटा चौदह यहाँ पर चौदह एच रखी जाती हैं। यानी कि किस किस प्रकार के अक्षरों, ए प्रकार के अक्षरांकन की ऊंचाई के दो शब्दों के मध्य की दूरी कितनी रखी जाएगी, छः बटा छः बटा चौदह एच रखी जाती हैं। कितनी रखी जाती हैं, छः बटा चौदह एच आपको याद रखना है। क्वेश्चन नौ, क्वेश्चन नंबर नौ यहाँ से देखिएगा आप, क्वेश्चन नंबर नौ यहाँ से देखिएगा, अक्षरांकन में सहिष्णुता को दर्शाने वाले अक्षर किस माप में लिखे जाते हैं। टॉलरेंस, टॉलरेंस बतानी है, यानी कि अक्षरांकन में सहिष्णुता यानी कि टॉलरेंस को दर्शाने वाले अक्षर किस माप में लिखे जाते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा दो से तीन एम एम में लिखे जाते हैं, तीन से पाँच एम एम में लिखे जाते हैं, दो से दो एम एम में लिखे जाते हैं, या पाँच से दस एम एम की मोटाई में लिखे जाते हैं। कितनी मोटाई में लिखे जाएंगे यानी कि टॉलरेंस यानी कि सहिष्णुता दर्शाने के लिए यहाँ पर आपको बताना है। Kishore Sanwar Chaudhary, good evening sir ji, भाई गुड इवनिंग। ठीक है, तो आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है जल्दी से जल्दी कि यानी कि टॉलरेंस दर्शाने के लिए अक्षर की किस माप में लिखा जाएगा, यानी कि टॉलरेंस यानी कि मेन टॉलरेंस दिखाने के लिए किस प्रकार का यानी कि अक्षरों की कितनी मोटाई रखी जाएगी, यानी कि दो से तीन एम एम रखी जाएगी, तीन से पाँच एम एम रखी जाएगी, दो एम एम रखी जाएगी, या पाँच से दस एम एम। तो अपना आंसर किसको चला जाएगा, ए ऑप्शन को चला जाएगा, यानी कि टॉलरेंस जो लिखने के लिए अक्षर उपयोग में लिए जाते हैं वो कितने एम एम के लिए हैं, दो से तीन एम एम में रखे जाते हैं। कितने एम एम में रखे जाते हैं दोस्तों, दो से तीन एम एम के लिए रखे जाते हैं। कितने एम एम के लिए रखे जाते हैं? दो से तीन एम एम की मोटाई में रखे जाते हैं। दो से तीन एम एम के बीच की लाइन खींची जाती है और उनके बीच में टॉलरेंस दर्शाने के लिए अपन उसमें यानी कि अक्षरांकन करते हैं। क्या करते हैं? अक्षरांकन करते हैं। ठीक है किशोर, सी ऑप्शन नहीं आएगा भाई, ए ऑप्शन, ए आंसर अपना सही आएगा। ठीक है, तो अगला जो आंसर अपना क्वेश्चन आने वाला है क्वेश्चन नंबर दस यहाँ से देखेगा। क्वेश्चन नंबर दस यहाँ से देखिएगा, अक्षरांकन में अक्षरों की ऊंचाई व चौड़ाई का मानक अनुपात यानी कि एस आई के अनुसार, I S के अनुसार, यानी कि इस प्रकार I S के अनुसार अक्षरांकन, अक्षरांकन में अक्षरों की ऊंचाई व चौड़ाई का मानक अनुपात क्या होता है। अक्षरांकन की यानी कि अक्षरांकन में अक्षरों की ऊंचाई व चौड़ाई का यानी कि ऊंचाई और चौड़ाई का अनुपात कितना होता है, यानी कि हाइट और चौड़ाई का कितना अनुपात होगा, यानी कि डायमीटर यानी कि इनका व्यास यानी कि हाइट और इनके बीच में अनुपात क्या होता है, ये बताना है आपको। ऊंचाई व चौड़ाई के बीच का अनुपात बताना है आपको कि कितना होता है। कमेंट बॉक्स में आंसर देना है संजय। ठीक है, अक्षरांकन में अक्षरों की ऊंचाई व चौड़ाई का मानक अनुपात आपको बताना है। अक्षरांकन में अक्षरांकन में अक्षरों की ऊंचाई और चौड़ाई के मानक अनुपात कितना होता है? सात अनुपात तीन होता है, सात अनुपात चार होता है, सात अनुपात दो होता है या सात अनुपात छः होता है। कितना होता है? कितना होता है? हाँ, तो इसका आंसर अपना किसका चला जाएगा, यानी कि जो यानी कि अक्षर लिखते हैं अपन यहाँ पर देखेगा कि अक्षरांकन में अक्षरों की ऊंचाई यानी कि हाइट, यानी कि हाइट तो कितनी रखी जाती है, सात रखी जाती है, और चौड़ाई कितनी रखी जाती है, चार एम एम रखी जाएगी। यानी कि यानी कि अक्षरांकन में अक्षरों की ऊंचाई का जो मानक अनुपात यानी कि आई इसके अनुसार दिया हुआ है, यानी कि सात एम एम तो अपन उनको क्या कर सकते हैं, सात एम एम तो यानी कि ऊंचाई यानी कि हाइट ले सकते हैं उनकी, और चौड़ाई कितनी रख सकते हैं, चार एम एम रख सकते हैं। कितनी रख सकते हैं, चार एम एम रख सकते हैं। इस प्रकार तो अपना आंसर किसको चला जाएगा, बी ऑप्शन को चला जाएगा और बी ऑप्शन अपना सही हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर दस अपना यहाँ पर बी ऑप्शन के लिए राइट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिएगा अगला क्वेश्चन आने वाला है क्वेश्चन नंबर ग्यारह। यहाँ पर देखिएगा क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखिएगा, ए प्रकार के अक्षरांकन में डब्लू अक्षर की चौड़ाई रखी जाती है। डब्लू अक्षर की चौड़ाई क्या रखी जाती है? यहाँ पर देखो आई प्रकार का जो अक्षर होता है उसके लिए ए यानी कि आई प्रकार का जो अक्षर होता है उसके लिए एक एम एम रखी जाती है। कुछ दूसरे और भी अक्षर है जे और जे जे और आई बड़ा आई होता है उसके लिए दो एम एम रखी जाती है। तो इस प्रकार आपकी एक कुछ सारणी दी हुई है, उस सारणी में से आपको सारे मान ज्ञात करना है। तो इस प्रकार सारे मान याद रखने हैं। तो डब्लू जो प्रकार का अक्षर होता है उसका व्यास कितना रखा जाता है ये आपको देखना है, कितना व्यास रखा जाता है भाई, फाइव डी रखा जाता है, एट डी रखा जाता है, सिक्स डी रखा जाता है या टेन डी रखा जाता है। तो जो डब्लू प्रकार के अक्षर हैं उसके लिए आपको बताना है कि ए प्रकार के अक्षरांकन में डब्लू की चौड़ाई रखी जाती है, कितनी रखी जाएगी।
फाइव डी रखी जाएगी या सिक्स डी रखी जाएगी? तो आपको कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है। जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा संजय, ठीक है, जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा। अक्षरांकन एवं अंकिता यानी कि lettering, letter writing and numbering के लिए आपके लिए यह यानी कि क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। कोटा बूंदी राजस्थान से शैलेश मीणा, राम राम भाई, भाई शैलेश मीणा, ठीक है। हाँ तो यहाँ से देखिएगा, बताइए कमेंट बॉक्स में यहाँ पर बताइएगा कितनी आएगी, यानी कि डब्लू प्रकार का अक्षर की क्या होती है, चौड़ाई सबसे अधिक होती है, यानी कि डब्लू प्रकार का जो अक्षर होता है इसकी ये चौड़ाई यानी कि तो इसका व्यास भी क्या होगा, इसका व्यास भी ज़्यादा होगा। तो जो इसका व्यास होगा वो कितना होगा, टेन डी होगा। कितना होगा, टेन डी होगा, यानी कि इनका डायमीटर कितना होगा, टेन डी होगा। तो आपको याद रखना है डब्लू प्रकार का जो अक्षर होता है उसके लिए टेन डी व्यास निर्धारित किया गया है। कितना निर्धारित किया गया है, टेन डी निर्धारित किया गया है, ठीक है ना। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर बारह, रोमन अक्षरांकनों में अक्षरों की ऊंचाई और चौड़ाई का अनुपात बताना है। अब किसके में बताना है आपको, रोमन प्रकार के जो अक्षर होते हैं, रोमन प्रकार के जो अक्षर होते हैं कितने प्रकार के होते हैं। पहला होता है गोथिक प्रकार का, कौन सा होता है, मैंने बताया पहले भी आपको, गोथिक प्रकार के अक्षरांकन होते हैं, रोमन प्रकार के अक्षरांकन होते हैं और इटैलिक प्रकार के होते हैं। किस प्रकार के, इटैलिक प्रकार के जो अक्षरांकन होते हैं। उसके बाद होते हैं टेक्स्ट प्रकार के। कितने प्रकार के, टेक्स्ट प्रकार के। इनकी इन्हीं अक्षरों में रोमन प्रकार के जो अक्षर हैं इनके बीच का अनुपात बताना है, किसका, ऊंचाई और चौड़ाई का, ऊंचाई और चौड़ाई का बताना है, यानी कि डी और एच के बीच में आपको अनुपात बताना है। डी और एच के बीच में अनुपात बताना है, कितना होता है, सात अनुपात तीन होता है, सात अनुपात चार होता है, सात अनुपात छः होता है या सात अनुपात पाँच होता है। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा, जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा कि कितना अनुपात होता है, कितना होगा इसका अनुपात होगा। D बराबर कितना होगा, D का अनुपात होता है, इनकी ऊंचाई का अनुपात तो होता है सात और किसका होता है, चौड़ाई का अनुपात जो होता है छः होता है। तो इसमें देखिएगा सात अनुपात, तो इसने पूछा है ऊंचाई, किसका पूछा है, ऊंचाई, और D का पूछा है, D का पूछा है यानी कि चौड़ाई पूछा है, तो ऊंचाई का सात है और इसका कितना है, छः है, तो छः आ जाएगा अपने पास, कितना चला जाएगा, सात अनुपात छः को सही आंसर चला जाएगा। किसको चला जाएगा दोस्तों, सात अनुपात छः को सही आंसर चला जाएगा यहाँ से, ठीक है दोस्तों। तो कितना हो जाएगा, रोमन अक्षरांकनों में अक्षरों की ऊंचाई और चौड़ाई का अनुपात आपको कितना याद रखना है, सात अनुपात छः, और ये जो सात अनुपात चार है ये अक्षरों की लंबाई चौड़ाई का अनुपात है एस I के अनुसार, ठीक है, I S के अनुसार, ठीक है। तो अगला जो क्वेश्चन आने वाला है, क्वेश्चन है अपने पास क्वेश्चन नंबर तेरह।
अक्षरांकन कितने तरीकों से कर सकते हैं? अक्षरांकन कितने तरीकों से कर सकते हैं? मैंने बताया अक्षरांकन कितने तरीकों से कर सकते हैं, अक्षरांकन कितने तरीके से कर सकते हैं, अभी अभी मैंने बताया है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा, अक्षरांकन कितने तरीके से कर सकते हैं? तीन प्रकार से कर सकते हैं, चार प्रकार से कर सकते हैं, या पांच प्रकार से कर सकते हैं, या छह प्रकार से कर सकते हैं। कितने प्रकार से कर सकते हैं? जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर देना है सभी को। तो यहाँ पर देखिए अक्षरांकन चार प्रकार के करते हैं। कितने प्रकार के करते हैं? चार प्रकार से कर सकते हैं। कितने प्रकार से? चार प्रकार से। यानी कि यहाँ पर होते हैं अपने पास है ए प्रकार के अक्षरांकन होते हैं जिसमें सिंगल स्ट्रोक होता है और डबल स्ट्रोक होता है। कितने प्रकार के होते हैं? सिंगल स्ट्रोक और डबल स्ट्रोक। तो दो प्रकार के तो ये हो गए, ठीक है, डबल स्ट्रोक। इसी प्रकार बी प्रकार के अक्षरांकनों में होता है। किसमें? बी प्रकार के अक्षरांकनों में। तो उसमें भी क्या होता है? सिंगल स्ट्रोक होता है, सिंगल स्ट्रोक होता है और कौन सा होता है? डबल स्ट्रोक होता है। कौन कौन सा होता है? सिंगल स्ट्रोक और डबल स्ट्रोक, दोनों प्रकार को में कर सकते हैं, द्विघाती अक्षरांकन और एक घाती अक्षरांकन। तो इस प्रकार कितने प्रकार के हो जाते हैं? चार प्रकार के अपन यहाँ पर अक्षरांकन करते हैं। तो अपना आंसर किसको राइट चला जाएगा? तेरह क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर तेरह में किसको आंसर सही चला जाएगा अपना? यानी कि क्वेश्चन नंबर चार को सही चला जाएगा। अक्षरांकन कितने तरीके से किया जा सकता है? चार तरीके से किया जा सकता है। कितने तरीके से किया जा सकता है दोस्तों? चार तरीके से अक्षरांकन किया जा सकता है, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर तेरह। तो क्वेश्चन नंबर तेरह के बाद देखिएगा क्वेश्चन नंबर अपना कितना आ रहा है, चौदह। यहाँ पर देखिएगा क्वेश्चन नंबर चौदह देखिएगा, गौतिक अक्षरांकन कितने प्रकार से कर सकते हैं? गौतिक अक्षरांकन है जो कितने प्रकार से कर सकते हैं? गौतिक अक्षरांकन कितने प्रकार से कर सकते हैं? जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा। दो या तीन या पाँच या आठ प्रकार से कर सकते हैं। कितने प्रकार से कर सकते हैं? जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताना है कि गौतिक अक्षरांकन कितने प्रकार से कर सकते हैं। तो आपको याद रखना है गौतिक जो अक्षरांकन होते हैं वो कितने प्रकार से किए जाते हैं? दो प्रकार से किए जाते हैं दोस्तों। कितने प्रकार से किए जाते हैं? दो प्रकार से किए जाते हैं। तो आपको याद रखना है कि जो गौतिक अक्षरांकन होते हैं वो कितने प्रकार से किए जाते हैं? दो प्रकार से करने होते हैं।
क्वेश्चन नंबर आपके पास अगला आने वाला है, अभियांत्रिकी रेखा चित्र में कई प्रकार के अक्षर होते हैं। कितने? कई प्रकार के अक्षर के प्रकार होते हैं। निम्न में से कौन सा प्रकार इटैलिक प्रकार से जाना जाता है? इटैलिक प्रकार के अक्षर कौन कौन से हैं इसमें ये बताना है आपको। तो इनमें से जो इटैलिक प्रकार का ए ऑप्शन में दे रखा है वह है, या बी ऑप्शन में दे रखा है वह है, या सी ऑप्शन में दे रखा है वह है, या डी ऑप्शन में दे रखा है वह है। किस प्रकार का अक्षरांकन इटैलिक प्रकार का है, इसमें से आपको चूज करके बताना है। चारों अक्षरांकन मैंने बता दिए हैं आपको कि किस किस प्रकार लिखे जाते हैं, गोथिक, रोमन या इटैलिक प्रकार के या फिर टेक्स्ट प्रकार के हैं, किस प्रकार के अक्षर हैं यहाँ पर आपको बताना है। चारों प्रकार के अक्षर मैंने बता दिए हैं सहित चार। तो अभियांत्रिकी रेखा चित्र में कई प्रकार के अक्षर अक्षर के प्रकार होते हैं। निम्न में से कौन सा प्रकार इटैलिक प्रकार से जाना जाता है बताइए। जो यहाँ पर लिखा हुआ है ये डबल स्ट्रोक अक्षर है, कौन सा है? डबल स्ट्रोक अक्षर है। तो ये किस में आएगा अपने पास है, ये किस में आएगा? इस पहला होता है रोमन, उसके बाद होता है, पहला होता है गोथिक, उसके बाद ये किस में आता है? रोमन में आता है। और जो सिंगल स्ट्रोक अक्षर होते हैं वो किस में आते हैं? ये तो सिंगल स्ट्रोक है तो ये तो किस में आएगा? गोथिक में आएगा। किस में आएगा? गोथिक में आएगा। और दूसरा किस में आएगा? ये डबल स्ट्रोक है तो ये रोमन में आएगा। और रोमन में बाद इसके बाद ये कौन सा दे रखा है? ये तिरछा दे रखा है, तो ये इटैलिक प्रकार का है। किस प्रकार का है? इटैलिक प्रकार का है अक्षरांकन, इटैलिक प्रकार का। तो यहाँ पर कौन सा पूछा गया है? इटैलिक प्रकार का। और यहाँ पर डी दिया हुआ है तो डी वापस किस प्रकार का दिया हुआ है? इनकी बी में रोज रोमन प्रकार की संख्या वो और रोमन प्रकार के अक्षरांकन है उसी तरह का दिया हुआ है। तो यहाँ पर जो सी ऑप्शन दिया हुआ है वो तिरछे हैं। कितने डिग्री पर? पिचहत्तर डिग्री पर झुके हुए रहते हैं। कितने डिग्री पर? पिचहत्तर डिग्री पर झुके हुए रहते हैं। ये अक्षर जो रोमन इटैलिक प्रकार के जो अक्षर होते हैं वो कितने डिग्री पर? पिचहत्तर डिग्री पर तिरछे झुके हुए रहते हैं। तो इस प्रकार के अक्षरांकनों को कौन से प्रकार का अक्षरांकन कहते हैं? इटैलिक प्रकार का। तो अपना आंसर किसको चला जाएगा? क्वेश्चन नंबर पंद्रह में सी ऑप्शन को चला जाएगा। किसको चला जाएगा दोस्तों? सी ऑप्शन को अपना आंसर सही चला जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह के बाद जो अपना अगला क्वेश्चन आने वाला है, क्वेश्चन आने वाला है क्वेश्चन नंबर सोलह। यहाँ से देखिएगा क्वेश्चन नंबर सोलह देखिएगा, अभियांत्रिकी रेखा चित्र में कई प्रकार के अक्षरों के प्रकार होते हैं। तो ए बी सी डी निम्न प्रकार के अक्षरों के प्रकार को बताओ। ये किस प्रकार का अक्षर लिखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है, किस प्रकार के अक्षर लिखे हुए हैं वो आपको पहचानने हैं। गोथिक प्रकार के हैं, रोमन प्रकार के हैं, या इटैलिक प्रकार के हैं, या टेक्स्ट प्रकार के हैं, आपको पहचानना है यहाँ से। मैंने अभी भी इसी पिछले क्वेश्चन में सारे प्रकार बताई हैं, अक्षरांकन के सारे प्रकार बताई हैं, तो इसमें से ये किस प्रकार का अक्षर है आपको बताना है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर देखें।
जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर देके बताना है कि किस प्रकार का अक्षरांकन है, किस प्रकार का अक्षरांकन है। रोमन प्रकार के अक्षरांकन है। किस प्रकार के अक्षरांकन है? रोमन प्रकार के। मैंने बता दिए हैं कि रोमन प्रकार के में डबल स्ट्रोक अक्षर लिखे जाते हैं। किस प्रकार के? डबल स्ट्रोक, यानी कि डबल स्ट्रोक में अक्षर लिखे जाते हैं इस प्रकार। तो जो डबल स्ट्रोक अक्षर होते हैं वो किस में आते हैं? रोमन प्रकार के अक्षरों में आते हैं। तो यहाँ पर जो रोमन प्रकार के अक्षर आपको दे रखे हैं तो कौन सा आंसर अपने को चला जाएगा? बी ऑप्शन अपना सही चला जाएगा। जो रोमन प्रकार के अक्षर होते हैं वो कौन से होते हैं? डबल स्ट्रोक, यानी कि डबल स्ट्रोक में लिखे हुए हैं। तो इस प्रकार के अक्षरांकन किसके लिए सही है? रोमन प्रकार के अक्षरांकन के लिए सही है। तो अगला क्वेश्चन यहाँ से देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह यहाँ से देखिएगा दोस्तों, अभियांत्रिकी रेखा चित्र में कई प्रकार के अक्षरों के प्रकार होते हैं, A B C D E F G. अब ये छोटी ए बी सी डी आ चुकी है, यानी कि स्मॉल लेटर आ चुका है। तो स्मॉल लेटर भी किस प्रकार का दिया हुआ है, यानी कि स्मॉल लेटर और कैपिटल लेटर दोनों में देखिएगा, यानी कि दोनों स्मॉल लेटर में भी लिखे जाते हैं और कैपिटल लेटर में भी लिखे जाते हैं, सिंगल स्ट्रोक और डबल स्ट्रोक। तो यहाँ पर जो ये कैपिटल यानी कि स्मॉल लेटर में लिखे हुए हैं तो ये किस में लिखे हुए हैं? गोथिक के अंदर लिखे हुए हैं, रोमन के अंदर लिखे हुए हैं, इटाली के अंदर, टेक्स्ट प्रकार के में। इनमें आपको दो में कंफ्यूज होगा, गोथिक और रोमन। तो गोथिक में मैंने बता दिया, यानी कि सिंगल पेंसिल से, यानी कि सिंगल पेंसिल से जो अक्षर लिखे जाएंगे वो कौन से होंगे? गोथिक अक्षरांकन होंगे। और डबल स्ट्रोक में यानी कि डबल पेंसिल से घुमाकर जो लिखे जाएंगे वो कौन से होंगे? रोमन प्रकार के अक्षरांकन होते हैं। तो आपको अच्छे से पहचाना है कि ये डबल में लिखे हुए हैं, सिंगल में। यहाँ पर ये डबल में लिखे हुए हैं, आपको देख रहा हूँ कि डबल यानी कि मोटे अक्षर लिखे हुए हैं, तो किस प्रकार के में चले जाएंगे? आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है, किस प्रकार के में चले जाएंगे। यहाँ से देखिएगा किस प्रकार के अक्षरांकन में चले जाएंगे। अभियांत्रिकी रेखा चित्र में कई प्रकार के अक्षरों के प्रकार होते हैं, तो आपको यहाँ से बताना है कि किस प्रकार के अक्षरांकनों में चले जाएंगे। तो यह भी डबल स्ट्रोक में है तो रोमन प्रकार के में चले जाएंगे। ए बी सी डी यानी कि गोथिक में क्या होगा, सिंगल स्ट्रोक अक्षर आते हैं तो गोथिक सही नहीं होगा। इटैलिक में आपको पता ही है कि तिरछे आते हैं और टेक्स्ट में किस प्रकार आते हैं, कंप्यूटराइज्ड टाइपिंग के अक्षर लिखे हुए आते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर अपने पास अठारह आने वाला है। तो यहाँ से देखिएगा, रेखा चित्रों में अक्षरों को विभिन्न तरीकों से मुद्रित किया जाता है, तो सभी अक्षरों के झुके हुए होने के लिए अक्षरांकन का कौन सा तरीका है आपको बताना है। यानी कि जो झुके हुए अक्षर होते हैं, इस प्रकार ए, इस प्रकार बी लिखा होता है, इस प्रकार सी लिखा होता है, यानी कि सी ऐसे यूं तिरछा लिखा होगा, इसी प्रकार डी लिखा होगा। तो यानी कि इस प्रकार जो झुके हुए अक्षर होते हैं, यहाँ से झुके हुए यानी कि कुछ कोण पर कुछ एंगल पर झुके हुए होते हैं, उन अक्षरों को किस प्रकार के अक्षर कहा जाता है? गोथिक प्रकार का, इटैलिक प्रकार का, या रोमन प्रकार के, या टेक्स्ट प्रकार के, किस प्रकार के अक्षर होते हैं आपको बताना है कमेंट बॉक्स में।
ठीक है, तो जल्दी से जल्दी आंसर दीजिएगा, जल्दी से जल्दी आंसर दीजिएगा। बहुत ही सीधा क्वेश्चन है, मैंने बता दिया है पहले भी, <clears throat> मैं पहले भी बता चुका हूँ। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में के एल नागर राम राम, भाई राम राम के एल नागर, ठीक है। तो आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है कि किसे, यानी कि झुके हुए जो अक्षर होते हैं, तो झुके हुए अक्षर इसमें तो गोथिक में तो सिंगल स्ट्रोक होते हैं और रोमन में डबल स्ट्रोक होते हैं। तो इटैलिक अक्षर पर बचे अपने पास और टेक्स्ट प्रकार के किस प्रकार के होते हैं, यानी कि कंप्यूटराइज, यानी कि जो कंप्यूटर टाइपिंग तरीके के, यानी कि तिरछे, यानी कि केरे बेकड़े ऐसे जो अक्षर लिखे होते हैं, यानी कि अलग अलग तरीके से घुमावदार अक्षर लिखे होते हैं, वो किस में लिखे जाते हैं, टेक्सटाइल में लिखे जाते हैं, यानी कि टेक्स्ट प्रकार के अक्षर होते हैं। जो इटैलिक प्रकार के होते हैं वो किस प्रकार लिखे जाते हैं, ऐसे तिरछे लिखे जाते हैं, ऐसे यूँ, यानी कि कुछ कोण पर झुके हुए, यानी कि ए बी सी डी ऐसे तिरछे लिखे जाते हैं, ए बी सी डी इस प्रकार। तो वो जो तिरछे अक्षर लिखे जाएंगे वो किस प्रकार के होते हैं, वो इटालिक प्रकार के अक्षर होते हैं। किस प्रकार के अक्षर होते हैं दोस्तों, इटालिक प्रकार के अक्षर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ से देखिएगा अगला जो क्वेश्चन आने वाला है क्वेश्चन नंबर 19, यहाँ से देखिएगा क्वेश्चन नंबर, तो सभी झुके हुए अक्षरों को इटैलिक प्रकार से वर्गीकृत करते हैं, तो इटैलिक प्रकार के झुके हुए अक्षरों का क्या कोण होता है, तो जो झुके हुए यानी कि जो टेस्ट प्रकार होते हैं उनके बीच का कोण कितने डिग्री का होता है वो आपको बताना है। कितने डिग्री का होता है वो आपको बताना है। 75 डिग्री का होता है या 30 डिग्री का होता है या 15 डिग्री का होता है या 45 डिग्री का होता है। सभी झुके हुए अक्षरों को इटैलिक प्रकार से वर्गीकृत किया जाता है, तो इटैलिक प्रकार के झुके हुए अक्षरों का कोण कितने डिग्री पर होता है, तो ये बताना है आपको कितने डिग्री पर होता है दोस्तों, कितने डिग्री पर होता है आपको आंसर देना है। के एल नागर 15, हाँ जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा। झुके हुए जो अक्षर होते हैं उनके लिए कितने डिग्री का एंगल होता है, कितने डिग्री का होता है, 75 डिग्री का। यानी कि इस प्रकार लाइन खींचते हैं अपन जो, यानी कि इटैलिक प्रकार के जो अक्षर होते हैं उनके लिए पहले क्या करते हैं कि उनकी हाइट कितनी है, हाइट के अकॉर्डिंग पहले अपन दो लाइन ड्रॉ करते हैं टू एच पेंसिल के माध्यम से। कौन सी पेंसिल के माध्यम से, टू एच पेंसिल के माध्यम से।
ये लाइन बिल्कुल हल्की खींची जाती है और इस लाइन पर कितने डिग्री का एंगल बनाया जाता है, पिचहत्तर डिग्री का एंगल बनाया जाता है। कितने डिग्री का एंगल बनाया जाएगा दोस्तों, पिचहत्तर डिग्री का एंगल बनाया जाता है। और पिचहत्तर डिग्री के एंगल के बाद में यहाँ से जो पिचहत्तर डिग्री का एंगल होता है उस एंगल पर लिखा जाता है अक्षरों को, और पिचहत्तर डिग्री के अकॉर्डिंग इसमें ऐसे लाइनें ड्रॉ की जाती हैं और सारे अक्षर उनमें लिखे जाते हैं, ऐसे ए और बी ऐसे करके इनके अकॉर्डिंग ऐसे लिखा जाता है। तो इस प्रकार सारे जो अक्षर हैं वो इसके बीच में इस प्रकार पिचहत्तर डिग्री पर झुके हुए लिखे जाते हैं। कितने डिग्री पर लिखे जाते हैं दोस्तों, पिचहत्तर डिग्री पर झुके हुए लिखे जाते हैं। तो आपका आंसर किसको चला जाएगा, पिचहत्तर डिग्री को राइट चला जाएगा। किसको दोस्तों, पिचहत्तर डिग्री को आंसर सही चला जाएगा। यानी कि सभी झुके हुए अक्षरों को इटैलिक प्रकार से वर्गीकृत करते हैं तो इटैलिक प्रकार के झुके हुए अक्षरों का कोण कितना डिग्री होता है, पिचहत्तर डिग्री अपना यहाँ पर आंसर सही चला जाएगा। क्वेश्चन नंबर अपने पास यहाँ पर आने वाला है, क्वेश्चन नंबर 20 देखिएगा कि ए प्रकार के अक्षरांकन में बड़े अक्षर सी ई एफ के लिए अक्षर की चौड़ाई डी के रूप में रखी जाती है। तो डी के रूप में डी बराबर रेखा की मोटाई होती है, यानी कि रेखा की मोटाई होती है यहाँ पर ये डी यानी कि जो इसकी रेखा की मोटाई होती है वो कितनी रखी जाती है, तो आपको बताना है। यानी कि सी ई एफ के लिए अक्षर की चौड़ाई डी के रूप में रखी जाती है, तो डी बराबर रेखा की मोटाई आपको बतानी है ए प्रकार के अक्षरांकन में। बड़े वाले अक्षरों के लिए बतानी है, छोटे वाले अक्षरों के लिए नहीं। बड़े अक्षरों और छोटे अक्षरों के लिए यानी कि छोटी यानी कि स्मॉल लेटर और कैपिटल लेटर में दोनों में अलग अलग रखी जाती है। स्मॉल लेटर और कैपिटल लेटर दोनों में अलग अलग नाप रखी यानी कि अलग अलग व्यास रखा जाता है, अलग अलग डी रखी जाती है, रेखा की मोटाई रखी जाती है। तो आपको डी के रूप में यानी कि ए प्रकार के अक्षरांकन में बड़े अक्षरों के लिए बताना है, सी ई और एफ के लिए, तीनों तीनों अक्षरों के लिए बताना है। तीनों अक्षरों के लिए कितनी मोटाई रखी जाएगी, फाइव डी रखी जाएगी, सेवन डी रखी जाएगी, सिक्स डी या बारह डी रखी जाएगी, यानी कि ट्वेल्व डी रखी जाएगी। कितनी रखी जाएगी ये बतानी है, कितनी रखी जाएगी ये बताना है। सुनील बिश्नोई, सुनील बिश्नोई क्या है सर, की है सर, ठीक है। हाँ तो देखिए कितनी रखी जाएगी, यानी कि सी ई यानी कि कैपिटल लेटर के लिए कितनी रखी जाती है, सिक्स डी रखी जाती है। सी और ई ई एफ के प्रकार के लिए अक्षरों के लिए डी यानी कि डी का यानी कि इनकी व्यास की जो मोटाई रखी जाती है वो कितनी रखी जाती है, सिक्स डी रखी जाती है। तो अगला जो क्वेश्चन आने वाला है क्वेश्चन नंबर इक्कीस अपने पास यहाँ पर आने वाला है। तो ड्राइंग में अक्षर विभिन्न शैली से छापा जाता है, तो I S के अनुसार ऊंचाई, चौड़ाई और मोटाई का कुछ मानक अनुमोदित करता है, तो अक्षर का पद नाम बनता है। तो नीचे के चौड़ाई या स्ट्रोक का मोटापन या ऊपर की चौड़ाई के अकॉर्डिंग या ऊंचाई के अकॉर्डिंग किस प्रकार बनेगा, यानी कि उसका जो पद नाम दिया जाता है वो किस नाम से दिया जाता है, यानी कि उसकी मोटाई किस प्रकार रखी जाती है।
किसके अकॉर्डिंग उसको लिखा जाएगा। जो अपन अक्षर लिखते हैं तो उनको किसके अकॉर्डिंग यानी कि क्या दिया जाता है अपने लिए, यानी कि ड्राइंग अक्षरों में, यानी कि ड्राइंग शीट पर जब अक्षरांकन करते हैं बंद तो अक्षरांकन करते हैं तो क्या देखें, यानी कि ऊंचाई चौड़ाई और तीनों में से किस प्रकार अपन अक्षरों को पहचानते हैं कि, कि इनके अकॉर्डिंग उसका वह किस प्रकार का अक्षर है, किस साइज के अनुसार पहचानेंगे, नीचे की चौड़ाई के अनुसार पहचानेंगे, स्ट्रोक की मोटापन के अनुसार पहचानते हैं या ऊपर की चौड़ाई के अनुसार पहुँचाते हैं या ऊंचाई के अकॉर्डिंग पहचानते हैं, यानी कि हाइट के अकॉर्डिंग पहचानेंगे, किस प्रकार उनका यानी कि अपने पद नाम करते हैं, यानी कि उनका जो नाम दिया जाता है भाई रोमन प्रकार का, इटैलिक प्रकार का, टेक्स्ट प्रकार का, तो किस प्रकार दिया जाएगा, किसके अकॉर्डिंग दिया जाता है, तो ज़्यादातर किसके अकॉर्डिंग दिया जाता है, एच दी होती है, जैसे अपने देखा था डी बराबर सिक्स एच दिया हुआ है, डी बराबर बारह एच दिया हुआ है, तो ये क्या है, हाइट है, यानी कि इसके हाइट के अकॉर्डिंग उनका नाम यानी कि नाम रखा जाता है, इनकी हाइट कितनी दी हुई है उनके अकॉर्डिंग रखा जाता है, तो ऊंचाई के अकॉर्डिंग रखा जाता है। किसके अकॉर्डिंग रखा जाता है दोस्तों, ऊंचाई के अकॉर्डिंग रखा जाता है। अनलिमिटेड लोकेश राठौड़, वीरेंद्र कुमार पटेल भाई बी ऑप्शन, बी ऑप्शन नहीं आएगा भाई, डी ऑप्शन यहाँ पर ऊंचाई सही रहेगा, यानी कि उनकी हाइट के अनुसार उनके अकॉर्डिंग पहचाना जाता है इन अक्षरों को, ठीक है, किसके अकॉर्डिंग, हाइट के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर आपके पास आने वाला है क्वेश्चन नंबर तेईस देखिएगा, यानी कि क्वेश्चन नंबर बाईस देखिएगा। engineering drawing में विभिन्न शैली के अक्षर पाए जाते हैं, नीचे दिए गए अक्षर की शैली को पहचानना है, किस प्रकार की शैली दी हुई है, किस प्रकार की अक्षरांकन की शैली दी हुई है वो आपको पहचाननी है, किस प्रकार के अक्षरांकन की शैली दी हुई है वो पहचाननी है। engineering drawing में भिन्न शैली का अक्षर पाया जाता है, नीचे दिए गए अक्षर की शैली का पहचानना है आपको, किस प्रकार की शैली दी हुई है, इस शैली को पहचाना है, किस प्रकार की शैली दी हुई है। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए कि टेक्स्ट प्रकार की होती है, इटैलिक प्रकार की होती है, रोमन प्रकार की होती है या गौतिक प्रकार की होती है। यहाँ पर गौतिक लिखिएगा, गतिक नहीं है, गौतिक प्रकार की लिखिएगा आप, गौतिक प्रकार की, इस प्रकार लिखना है, गौतिक, गौतिक प्रकार की लिखनी है आपको, ठीक है। किस प्रकार का अक्षरांकन होगा तो आपको जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर देना है, किस प्रकार के अक्षरांकन के लिए होता है ये। engineering drawing में भिन्न शैली का अक्षर पाया जाता है, तो नीचे दिए गए अक्षर की शैली को पहचाना है आपको, किस प्रकार की शैली है ये। हाँ, तो मैंने बताया था आपको जो डबल स्ट्रोक होते हैं वो किस प्रकार के होते हैं, रोमन प्रकार के होते हैं। तो रोमन प्रकार के यहाँ पर रोमन प्रकार के नहीं है, रोमन प्रकार के अक्षरों के लिए इस प्रकार की शैली यूज की जाती है। ये कैपिटल लेटर के लिए है, स्मॉल लेटर के लिए है, दोनों याद रखनी है आपको। कैपिटल और स्मॉल लेटर के लिए कौन सी है, रोमन शैली यहाँ पर दी हुई है। कौन सी शैली दी हुई है, रोमन शैली यहाँ पर दी हुई है। तो अपना आंसर किसको चला जाएगा, सी ऑप्शन को सही चला जाएगा दोस्तों। किसको चला जाएगा, सी ऑप्शन को। अब यहाँ पर देखिएगा दी गई आकृति में दर्शाए गए आकारों के बारे में बताओ, किस प्रकार के अक्षर हैं। आकारों के बारे में नहीं, अक्षरों के बारे में, अक्षरों किस प्रकार के अक्षर यहाँ पर दिए हुए हैं। यानी कि ये आप देखो पिछले वाले में देखो, आप पिछले वाले में मोटे लिखे हुए थे, इस प्रकार मोटे अक्षर लिखे हुए हैं, इसमें इस देखो छोटे यानी कि सिंगल स्ट्रोक में लिखे हुए हैं। पिछले वाले में कैसे लिखे हुए हैं, सिंगल स्ट्रोक में। तो यहाँ पर गोतिक, गोतिक लिखना है आपको, क्या लिखना है, गोतिक लिखना है, गोतिक प्रकार के अक्षर। किस प्रकार के लिखने हैं, गोतिक प्रकार के अक्षर लिखना है। तो दी गई आकृति में दर्शाए गए आकारों के बारे में बताएं, यानी कि अक्षरों के बारे में बताना है आपको। गोतिक प्रकार के अक्षर हैं, रोमन प्रकार के अक्षर हैं, या इटैलिक प्रकार के अक्षर हैं, या टेक्स्ट प्रकार के अक्षर हैं, किस प्रकार के अक्षर हैं। सर ऑफलाइन बैच कब स्टार्ट होगा, एक वीडियो बनवा दीजिए। अच्छा बनवा देंगे भाई, ऑफलाइन बैच के लिए भी आपके वीडियो बनवा देंगे, ठीक है। वीरेंद्र, वीरेंद्र कुमार भाई, ठीक है ना। हाँ तो बताइएगा कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा कि दी गई आकृति में दर्शाए गए आकारों के बारे में बताना है, अक्षरों के बारे में बताना है, आकारों का नहीं है, अक्षरों के बारे में बताना है। तो किस प्रकार के हैं, तो सिंगल स्ट्रोक जो अक्षर होते हैं वो किसमें लिखे जाते हैं, सिंगल स्ट्रोक मैंने बताया, सिंगल जो स्ट्रोक यानी कि सिंगल स्ट्रोक में जो अक्षर लिखे जाते हैं वो किसमें लिखे जाते हैं, गोतिक प्रकार के अक्षरों में लिखे जाते हैं। किस प्रकार के में, और रोमन में किस प्रकार के होते हैं, डबल स्ट्रोक यानी कि मोटे जो थोड़े मोटे अक्षर होते हैं डबल स्ट्रोक वो लिखे जाते हैं, और इटैलिक में तिरछे अक्षर और टेक्स्ट में कंप्यूटराइज अक्षर लिखे जाते हैं। तो आपको तीनों प्रकार के, चारों प्रकार के याद रखने हैं। तो क्वेश्चन नंबर तेईस में आपका आंसर किसको चला जाएगा, ए आंसर को चला जाएगा, गोतिक प्रकार के अक्षर यहाँ पर होते हैं, ठीक है। तो अगला यहाँ पर आ चुका है वापस अपने पास, ये पहले ही जैसा सेम टू सेम क्वेश्चन आप यहाँ पर देखिएगा कि engineering drawing में कहीं अक्सर स्टाइल है, स्टाइल है यानी कि स्टाइल यानी कि अक्षर लिखने का तरीका है। स्टाइल का मतलब यहाँ पर समझिएगा तरीका है, स्टाइल का मतलब क्या है, तरीका है। तो तरीका है तो अक्षर के स्टाइल का नाम बताइए, स्टाइल का नाम यानी कि तरीके का नाम बताइए। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, तरीके का नाम बताना है, किस प्रकार के तरीके से ये लिखा हुआ है। तो डबल स्ट्रोक में लिखा हुआ है, तो डबल स्ट्रोक में किस प्रकार के अक्षर आते हैं, गोतिक आते हैं, रोमन आते हैं, इटैलिक आते हैं, टेक्स्ट प्रकार के आते हैं। किस प्रकार के अक्षर आएंगे यहाँ पर। अल्टी, ultimate Lokesh Rathore sir offline का वीडियो कब आ रहा है भाई, सर से चर्चा करेंगे उसके बाद में बता देंगे आपको कि ऑफलाइन का वीडियो कब आएगा आपके लिए, ठीक है ना भाई। बच्चे बोल रहे हैं तो ऑफलाइन का वीडियो बता देंगे आपको, तो ऑफलाइन से संबंधित सारी जानकारी आपको दे देंगे कि कब से क्लासें लगेगी या कब से नहीं लगेगी, क्या मैटर रहेगा उनका, ठीक है।
लोकेश राठौड़ का ए ऑप्शन आ रहा है, वीरेंद्र कुमार का ए आ रहा है। किस प्रकार के हैं भाई? मैंने बताया कि गोथिक प्रकार के जो अक्षर होते हैं उनमें सिंगल स्ट्रोक अक्षर होते हैं। कौन से होते हैं? सिंगल स्ट्रोक होते हैं। रोमन में डबल स्ट्रोक होते हैं। तो ये अक्षर किसमें लिखे हुए हैं? डबल स्ट्रोक में लिखे हुए हैं। पहले ऐसा सेम टू सेम यानी कि मोटे लिखे हुए हैं, मोटे अक्षर जो लिखे हुए हैं वो डबल, तो ये किसमें चले जाएंगे? रोमन प्रकार के अक्षरों में चले जाएंगे। बी ऑप्शन अपना यहाँ पर करेक्ट चला जाएगा। वीरेंद्र कुमार पटेल कुमार चौबीस, चौबीस क्या आ गया भाई? क्वेश्चन नंबर चौबीस। अच्छा, तो डबल स्ट्रोक आपको याद रखना है रोमन प्रकार के अक्षरों के लिए। तो यहाँ पर देखिएगा पच्चीस, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, यहाँ पर देखिएगा क्वेश्चन नंबर पच्चीस में निम्नलिखित में से कौन सा एक टेक्स्ट स्टाइल है? टेक्स्ट प्रकार की स्टाइल बतानी है। टेक्स्ट प्रकार के अक्षर कौन से होते हैं? टेक्स्ट, टेक्स्ट में किस प्रकार के अक्षर लिखे जाते हैं? ये भी इस प्रकार के लिखे जाते हैं, इस प्रकार के लिखे जाते हैं, या इस प्रकार के लिखे जाते हैं, या इस प्रकार के, यानी कि चारों विधियां हैं जिनमें से आपको टेक्स्ट प्रकार के बताने हैं। तो एक तो होती है अपने पास गोथिक होती हैं, एक होती है रोमन होती हैं, एक होती है यानी कि रोमन के बाद होती है अपने पास इटैलिक होती हैं। कौन सी होती है? इटैलिक। और इटैलिक के बाद कौन सी होती है? इटैलिक के बाद होती है कौन सी? इटैलिक के बाद होती है टेक्स्ट प्रकार की। टेक्स्ट प्रकार की लास्ट विधि है। तो कौन से प्रकार का जो इसमें दिया हुआ है वो होगा, तो आपको जल्दी से कमेंट बॉक्स में इसको पहचानने में आपको दिक्कत नहीं होगी। तो जल्दी से बताना है कि किस प्रकार के अक्षर हैं इसमें, यानी कि टेक्स्ट प्रकार के, टेक्स्ट प्रकार की जो स्टाइल है, यानी कि टेक्स्ट प्रकार का जो स्टाइल है वो कौन सा होगा। ये ए में दे रखा है जो होगा, बी में दे रखा है जो होगा, सी में दे रखा है और डी में दे रखा है। किस प्रकार के अक्षर यहाँ पर लिखे जाएंगे? जल्दी से कमेंट बॉक्स में आपको आंसर देना है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस के लिए जल्दी से कमेंट बॉक्स में आपको आंसर देना है, क्या होगा? टेक्स्ट प्रकार के में मैंने बताया कंप्यूटराइज जो अक्षरांकन होते हैं वो होते हैं, कौन से होते हैं? कंप्यूटराइज टाइप, यानी कि जो यानी कि टेढ़े मेढ़े अक्षर जो भी इस प्रकार से लिखे जाते हैं, तिरछे आड़े उड़े जो भी यानी कि थोड़े अलग टाइप से लिखे जाएंगे, उस प्रकार के अक्षरों को क्या कहते हैं? टेक्स्ट प्रकार के, यानी कि उनको अपन लिख नहीं सकते, टाइप कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? सिर्फ उनको लिखने का तरीका अपने पास नहीं होता है लगभग, उनको क्या किया जा सकता है? टाइप किया जा सकता है। तो जो डी प्रकार के, डी प्रकार का आंसर सभी का आया है, बहुत सारों के आंसर आए हैं डी प्रकार के। तो डी प्रकार का यहाँ पर यानी कि जो डी में आपके पास अक्षर दिए हुए हैं वो किस प्रकार के हैं? टेक्स्ट प्रकार के अक्षर हैं। किस प्रकार के अक्षर हैं दोस्तों? टेक्स्ट प्रकार के अक्षर हैं। तो क्वेश्चन नंबर अपने पास छब्बीस आने वाला है। यहाँ पर छब्बीस में देखिएगा, नीचे दिए गए अक्षर का स्टाइल पहचानिए, इसमें किस प्रकार का स्टाइल है।
इटैलिक प्रकार का है, गोथिक प्रकार का है, रोमन प्रकार का है, टेक्स्ट प्रकार का है। मैंने चारों इससे पहले वाले में बता दिए, अब आपको आंसर देना है जल्दी से सही तरीके से और सही आंसर देना है। चारों अक्षरों के बारे में, यानी कि चारों अक्षरों के स्टाइल के बारे में मैं बता चुका हूं आपको चारों प्रकार के। तो अब इस प्रकार के क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए कि इस प्रकार के क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए कि ये किस प्रकार के अक्षरांकन हैं, किस प्रकार से लिखे गए हैं, ये आपको बताना है। ठीक है, ये आपको जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। हाँ तो देखिएगा सभी का आंसर आ रहा है सी, फिर भी गलत आंसर दे रहे हो अभी भी। हाँ इसका आया है, क्या नाम है, सूर्य सिंह का यादव का आया है इटैलिक प्रकार का। ठीक है, हाँ इसका आ रहा है विजेंद्र कुमार पटेल का सही आंसर आया है। ठीक है, सी नहीं आएगा भाई। रोमन प्रकार के में मैंने बता दिया ना आपको अच्छे तरीके से भाई, रोमन प्रकार के में डबल स्ट्रोक अक्षर लिखे जाते हैं, उसमें सिंगल स्ट्रोक लिखे जाते हैं, और जो तिरछे अक्षर है, तिरछे आपको अच्छे तरीके से दिख रहे होंगे, यानी कि समझ में आ रहा होगा कि तिरछे लिखे हुए हैं, यानी कि कुछ एंगल पर झुके हुए हैं। तो जो कुछ एंगल पर झुके हुए अक्षर होते हैं वो किस प्रकार के में रखे जाते हैं, इटैलिक प्रकार के अक्षरों के बीच में रखे जाते हैं। किस प्रकार के में, इटैलिक जो प्रकार होता है अक्षरों का उसके अंदर रखे जाते हैं। तो अपना आंसर किसको चला जाएगा, ए ऑप्शन को सही चला जाएगा दोस्तों। किसको चला जाएगा, ए ऑप्शन अपना सही चला जाएगा यहाँ पर। ठीक है, तो जो अगला आप, आपके आने वाला है, कौन सा आने वाला है, क्वेश्चन नंबर 27। यहाँ पर देखिएगा कि दाईं तरफ से झुके हुए अक्षरों का कोण क्या होता है। दाईं तरफ से यानी कि उल्टे तरफ से झुके हुए अक्षरों का कोण कितना होता है, यानी कि कोण कितना होगा। इधर आगे की तरफ तो कितने डिग्री पर झुके होते हैं, पिछे डिग्री पर। तो इधर का झुका हुआ कोण यहाँ से यहाँ तक के अक्षरों का झुकाव का कोण कितना होगा, यहाँ से यहाँ तक के झुकाव का अक्षरों का कोण होगा, ये कितना होगा, ये आपको बताना है। कितना बताना है यहाँ पर, यानी कि इस प्रकार जो आगे की तरफ झुके होते हैं कितने डिग्री पर होते हैं, पिचहत्तर डिग्री पर। तो पीछे का झुकाव बताना है आपको अक्षरों का। सर जी ऑफलाइन कब स्टार्ट होगा, विमलेश कुमार। पाँच सत्रह।
अनलिमिटेड राकेश राठौड़ का डी आंसर आया है भाई। कितने डिग्री पर? पंद्रह डिग्री, पंद्रह डिग्री डी ऑप्शन। हाँ भाई पंद्रह डिग्री बहुत ही शानदार आंसर दिया है आप सभी ने। पंद्रह डिग्री पर यानी कि यहाँ से अक्सर नब्बे डिग्री पर लिखे जाते हैं, तो नब्बे में से इधर पिचहत्तर झुका देंगे तो बचा हुआ पीछे का कोण कितने डिग्री का बचा? पंद्रह डिग्री का। यानी कि जो बाकी जो कोण बचा वो कितने डिग्री का बचा है? पंद्रह डिग्री का। यानी कि जो दाईं तरफ से, यानी कि दाईं तरफ से झुके हुए अक्षरों का कोण क्या होगा, कितने डिग्री होगा? पंद्रह डिग्री होगा। तो पंद्रह डिग्री आपको याद रखना है दाईं तरफ से झुके हुए अक्षरों का। अगला बताइए, अक्षर के स्टाइल को पहचानिए। अक्षर के स्टाइल को पहचानना है आपको, वापस पिछले जैसा ही क्वेश्चन आ चुका है। इसमें आपको दिक्कत होती है दोनों प्रकार के अक्षरों को रोमन और इटैलिक पहचानने में, क्योंकि इसमें लिखने में भी थोड़ा फर्क होता है। जो सिंगल स्ट्रोक और डबल स्ट्रोक यानी कि मोटे और पतले प्रकार के अक्षर होते हैं, तो ये इसमें लगभग सेम सेम दिखते हैं आपको। तो ये वही प्रकार का है, यानी कि मोटे अक्षर लिखे हुए हैं, मैं बता देता हूँ ये डबल स्ट्रोक में लिखे हुए हैं। तो जो डबल स्ट्रोक वाले अक्षर होते हैं वो किस में आएंगे, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, यानी कि किस में लिखे हुए हैं, डबल स्ट्रोक में। तो डबल स्ट्रोक वाले अक्षर किस में आएंगे आपको ये बताना है सिर्फ। डबल स्ट्रोक में जो अक्षर लिखे होते हैं यानी कि द्विघाती अक्षरांकन लिखे होते हैं वो किस प्रकार के अक्षरांकनों में आते हैं, यहाँ पर मैं बता देता हूँ आपको। द्विघाती अक्षरांकन है ये, तो द्विघाती अक्षरांकन किस में रखे जाते हैं, गोथिक में, इटैलिक में या रोमन में या टेक्स्ट प्रकार के अक्षरों में, किस प्रकार के में रखे जाएंगे आपको कमेंट बॉक्स में आंसर करके बताना है। इधर से देखिएगा, इसमें ए और ऑप्शन चेंज हो रहा है, ए और बी इधर लिखा हुआ है, सी और डी, तो अच्छे आपको सही तरीके से दे के आंसर देना है। ए यहाँ पर लिखा हुआ है, बी इधर लिखा हुआ है, सी, तो ए और बी सी आपको अक्षरांकन सही तरीके से पढ़ने हैं। कुंदन सुतार, कुंदन सुतार का आंसर सही नहीं आ रहा है भाई। आंसर इसमें आपको सही तरीके से आंसर दे के देना है। जो यानी कि जो डबल स्ट्रोक अक्षर होते हैं वो किसके अंदर रखे जाते हैं, रोमन प्रकार के अक्षरों में रखे जाते हैं। किस प्रकार के में रखे जाते हैं, रोमन प्रकार के अक्षरांकनों के अंदर रखे जाते हैं। तो अपना आंसर किसको चाहिए सही चला जाएगा, बी ऑप्शन को। यहाँ पर बी ऑप्शन है, इसमें आपको अच्छे से दे के आंसर देना था। तो अगला जो क्वेश्चन आने वाला है, क्वेश्चन यहाँ पर आ गया है अपने पास कितना, झुकी हुई रेखा का कोण क्या है जिसे दाहिनी ओर से की तरफ से खींचा जाना है। तो यहाँ पर दाहिनी तरफ से यानी कि इस प्रकार से जो रेखा है इस प्रकार से, यानी कि अक्षर लिखते हैं अपन डबल यानी कि अक्षरों को अक्षरांकन करते वक्त क्या करते हैं, इस प्रकार दो रेखाएं खींचते हैं। उन रेखाओं के बीच में यानी कि जो इटैलिक प्रकार के अक्षर लिखे जाते हैं तो उनको क्या करते हैं, ऐसे पिचहत्तर डिग्री के झुकाव पर लिखते हैं अपन। कितने डिग्री पर, पिचहत्तर डिग्री पर। तो दाहिनी तरफ का जो यानी कि इनका कोण होगा वो कितने डिग्री का होगा वो बताना है।
दाहिनी तरफ का जो कोण होगा वो कितने डिग्री का होगा? पहले भी ऐसा ही क्वेश्चन आया है, एक क्वेश्चन पहले भी आया है, वीरेंद्र कुमार पटेल। तो कितने डिग्री आएगा? पिचहत्तर डिग्री के बाद में इधर इधर कितना बच गया? पंद्रह डिग्री। तो अपना आंसर किसको सही चला जाएगा? डी ऑप्शन को सही चला जाएगा। कितने डिग्री को? पंद्रह डिग्री को। सुरेश सिंह यादव का सही आंसर आया है, ठीक है। तो आपको याद रखना है कितने दाएं तरफ का कोण कितना होता है अक्षरों में, पंद्रह डिग्री का होता है। कितने डिग्री का? पंद्रह डिग्री का। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखिएगा, चित्र में किस प्रकार की अभिलेख शैली आकृति दिखाई गई है। पहले भी क्वेश्चन आ चुका है, पहले ऑब्जेक्टिव टाइप में दिया हुआ था, अब की बार क्वेश्चन में पहले दिया हुआ है कि अक्षर लिखे हुए हैं, उनका तरीका दिया हुआ है। तो इसमें से तरीके का नाम कौन सा है, यानी कि ये बताना है आपको, रोमन प्रकार का है, टेक्स्ट प्रकार का है, या गोथिक प्रकार का है, या इटैलिक प्रकार का है। किस प्रकार के जो इस प्रकार से जो अक्षर लिखे जाते हैं वो किस प्रकार की शैली के हैं, किस प्रकार की शैली के हैं। यहाँ पर इस प्रकार के जो ये अक्षर यानी कि अक्षरांकन की शैली दिखाई गई है वो किस प्रकार की शैली है आपको बताना है। रोमन प्रकार के, टेक्स्ट प्रकार के, या गोथिक प्रकार के, या इटैलिक प्रकार के हैं। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा। मैंने बताया आपको कि जो गोथिक प्रकार के होते हैं, गोथिक प्रकार के जो अक्षर होते हैं, गोथिक प्रकार के, उन अक्षरों में किस प्रकार का लिखा जाता है, सिंगल स्ट्रोक में, यानी कि सिंगल पेंसिल द्वारा लिखे जाते हैं, जैसे ए बी सी डी ऐसे लिखे जाते हैं, ठीक है। और जो रोमन प्रकार के अक्षरों में बताया मैंने कि रोमन प्रकार के अक्षरों में किस प्रकार से लिखा जाता है, रोमन प्रकार के जो अक्षर होते हैं उनमें लिखा जाता है डबल स्ट्रोक में। किस प्रकार से रोमन प्रकार के जो अक्षर होते हैं उनमें लिखा जाता है डबल, यानी कि डबल लाइन द्वारा स्ट्रोक किया यानी कि लिखा जाता है अक्षरांकन को इस प्रकार। तो बीच में जो खाली जगह बचती है उनको क्या किया जाता है, घेरा किया जाता है, किसके माध्यम से, पेंसिल के माध्यम से। तो इस प्रकार के जो अक्षर होते हैं वो किस प्रकार के होंगे, यानी कि वो होंगे रोमन प्रकार के। और इटे एक बार और देखिएगा कि इटैलिक प्रकार के जो अक्षर होते हैं, इटैलिक इटैलिक प्रकार के इटालिक प्रकार के जो अक्षर होते हैं वो कैसे लिखे जाते हैं, यानी कि पिचहत्तर डिग्री के झुकाव पर लिखे जाते हैं, ऐसे पिचहत्तर डिग्री के झुकाव पर लिखे जाएंगे, ऐसे तिरछे लिखे जाएंगे, यानी कि कुछ एंगल पर झुके हुए लिखे जाते हैं इस प्रकार से, कुछ एंगल पर झुके हुए लिखे जाते हैं इस प्रकार से। तो जो झुके हुए अक्षर होते हैं वो किस प्रकार के होते हैं, वो होते हैं इटैलिक प्रकार के। और जो कंप्यूटराइज टाइप, यानी कि अपन उन कंप्यूटर द्वारा टाइप करते हैं या कुछ ऐसे टेढ़े मेढ़े जो अक्षर होते हैं उनको किस प्रकार का नाम दिया गया है, किस प्रकार की शैली के किस प्रकार की शैली में रखा गया है? टेक्स्ट प्रकार की शैली में रखा गया है। किस प्रकार की शैली में रखा गया है दोस्तों? टेक्स्ट प्रकार की शैली में। तो यहाँ पर कौन से प्रकार के अपने पास आंसर किसको चला जाएगा? बी ऑप्शन को चला जाएगा। यहाँ पर टेक्स्ट किसमें दिया हुआ है? बी ऑप्शन चला जाएगा, यानी कि टेक्स्ट प्रकार की शैली में इस प्रकार के अक्षर रखे जाते हैं। ठीक है, तो टेक्स्ट प्रकार की शैली के लिए आपको याद रखना है। तो क्वेश्चन नंबर इकतीस का आपको आंसर देना है, झुके हुए अक्षर का कोण क्या है? कोण क्या है जिसे दाहिनी ओर की तरफ से खींचा जाना चाहिए? पहले भी क्वेश्चन आ चुका है, तो आपको बताना है कि पिचहत्तर डिग्री होता है, तीस डिग्री होता है, साठ डिग्री होता है या पंद्रह डिग्री होता है। कितने डिग्री होगा? झुके हुए अक्षर का कोण क्या है जिसे दाहिनी की ओर तरफ से, तो पहले बताया मैंने, पिछले ही क्वेश्चन में इसका आंसर दिया है। कितने डिग्री होता है? पंद्रह डिग्री होता है। कितने डिग्री होगा? पंद्रह डिग्री होता है। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर बत्तीस। क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखिएगा, engineering drawing में कहीं अक्षर स्टाइल है, अक्षर के स्टाइल को पहचानना है आपको। इसमें किस प्रकार का स्टाइल दिया हुआ है? मैंने चारों प्रकार के स्टाइल अभी बताए आपको, तो इसमें किस प्रकार का स्टाइल दिया हुआ है वो आपको बताना है। लास्ट क्वेश्चन बंद करना है। किस प्रकार का स्टाइल यहाँ पर दिया हुआ है आपको यहाँ पर बताना है। तो ये मैंने पहले बता दिया है, जो डबल स्ट्रोक अक्षर है किसमें लिखा हुआ है? डबल स्ट्रोक। तो डबल स्ट्रोक किसमें है? रोमन प्रकार के अक्षरों में है। तो आंसर किसको चला जाएगा? बी ऑप्शन को चला जाएगा। ये लास्ट क्वेश्चन था अपने पास यहाँ पर। तो आपको अगर ये सारे क्वेश्चन समझ में आए हो दोस्तों, तो इसको एक बार वीडियो को शेयर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा और सभी दोस्तों को पहुँचाइए, तो सभी दोस्तों को इस वीडियो का फायदा, यानी कि इस क्वेश्चन, इस, इनसे संबंधित क्वेश्चन सभी को समझ में आ सके और सभी के लिए लोको पायलट के लिए फ़ायदेमंद हो सके, लोको पायलट और आईटीआई वाले बच्चों के लिए। तो यहाँ तक ये क्लास है आपकी मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से ली है, तो आप यहाँ तक ठीक है। अगली क्लास अपनी इसी टाइम पे यानी कि संडे के दिन फिर से होगी, तो आप अगली क्लास के लिए तैयार रहेगा दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।